उत्तर प्रदेश चुनाव को लेकर BJP ने जब तक ये खुलकर ऐलान नहीं किया था कि वो किस किस पार्टी से गठबंधन करने जा रही है, तब तक जेडीयू बिहार में जातीय जनगणना विशेष राज्य के दर्जे को लेकर BJP को लगातार घेर रही थी, उन पर दबाव बनाने की कोशिश कर रही थी। यहां तक कि उस वक्त दो तीन से तीन दिनों का अल्टीमेटम भी दे दिया था और यह कह दिया था कि BJP को साफ साफ बताना होगा कि वो हमारे साथ गठबंधन कर रही है या नहीं, या कर रही है तो वो कितना सीट हमें देने वाली है। लेकिन जैसे ही BJP ने ऐलान कर दिया कि उनका गठबंधन सिर्फ अपना दल उसके अलावा निषाद पार्टी से होगा, उसके बाद बिहार में वैसे ही बिहार में सम्राट अशोक के मसले को लेकर जेडीयू BJP पर हमलावर हो गई, आग बबूला हो गई और यहां तक बात पहुंची कि हर किसी ने एक दूसरे को हद में रहने की धमकी दी और वहीं यह भी कहा गया कि जो उतावले हैं वो गांधी मैदान में आके फरिया लें। अब साफ हो गया है कि BJP जेडीयू के साथ गठबंधन नहीं करने वाली है और आज उत्तर प्रदेश में जो है जेडीयू की मीटिंग हो रही है। खबर ये है कि वहां इक्यावन कैंडिडेट जो है वो तय कर लिए गए हैं, खासकर पूर्वांचल का इलाका होगा। बता दें कि उत्तर प्रदेश में कुर्मी की जनसंख्या छह प्रतिशत के आसपास है, तो ये उत्तर प्रदेश की सियासत में अपना एक महत्वपूर्ण स्थान रखता है और किसी का भी खेल बनाने और बिगाड़ने का मादा रखता है। और नीतीश कुमार खुद को कुर्मी समाज का बड़ा नेता मानते हैं और कहीं ना कहीं खुद को स्थापित भी किया है। लेकिन उत्तर प्रदेश के मसले को लेकर कुछ अलग है, क्योंकि वहां कई ऐसे नेता हैं जो कुर्मी समाज से आते हैं और स्टैब्लिश नेता हैं, तो इसलिए BJP ने जो है वो अपना दल को जो है प्रमुखता दी है, क्योंकि वो पूर्वांचल के इलाकों में उनकी पैठ काफी गहरी मानी जाती है। बता दें कि उत्तर प्रदेश में जो कुर्मी वोट बैंक है वो कम से कम अड़तालीस सीटों पर अपना प्रभाव रखती है। इसके अलावा पच्चीस जिले ऐसे हैं जहां उनका अपना दबदबा है। और अब नीतीश कुमार पूर्वांचल के इलाकों में अपने अपना प्रत्याशी उतारने वाले हैं और यह भी कह दिया है कि हमने बाकायदा इक्यावन लोगों का जो है लिस्ट जारी की है, लेकिन ऐसे नेता जिनको अलग-अलग राजनीतिक दल ने टिकट नहीं दिया है, अगर वो हमारे पास आते हैं तो हम उनके बारे में सोच सकते हैं। यानी पचास से ज्यादा सीट पर जो है जेडीयू वहां अपने प्रत्याशी को उतारने जा रही है। कहा जा रहा था कि BJP से उन्होंने कम से कम बीस सीटों की मांग की थी और BJP ने इसे ठुकरा दिया और अब जेडीयू वहां ताल ठोकने के लिए तैयार है। आपको बता दें कि तमाम सियासी पार्टियां जो उत्तर प्रदेश की हैं वो कभी भी कुर्मी वोट बैंक को नजरअंदाज नहीं करती हैं। बता दें कि उत्तर प्रदेश में कुर्मी जाति में पटेल, गंगवार, सचान, कटियार, निरंजन, चौधरी और वर्मा जैसे उपनाम नाम की जातियां हैं। BJP सांसद जो हैं संतोष गंगवार, जो पूर्व मंत्री भी रह चुके हैं। इसके अलावा सपा के सबसे बड़े नेता हैं वो हैं भगवत चरण गंगवार, स्वतंत्र देव सिंह जिनको BJP का प्रदेश अध्यक्ष बनाया गया है इसलिए कि वो कुर्मू जाति से हैं और इसी वोट बैंक को साधने के लिए स्वतंत्र देव सिंह जो है वो BJP के प्रदेश अध्यक्ष हैं। वहीं सपा ने भी कुर्मी समाज से आने वाले नरेश उत्तम पटेल को सपा का प्रदेश अध्यक्ष बनाया है।
इस वक्त कुर्मी समाज से कम से कम चौंतीस विधायक उत्तर प्रदेश में हैं, जिनमें से 26 जो है वो BJP के हैं, चार अपना दल, दो बसपा और दो सपा। इसके अलावा कुर्मी समाज से आने वाले आठ सांसद हैं, जिनमें छह BJP के हैं, एक बसपा के हैं और एक अपना दल का है। यानी अपना दल का कहीं ना कहीं प्रभुत्व दिखता है और इसलिए BJP ने अपना दल के साथ गठबंधन किया है। अपना दल की जो अनुप्रिया पटेल जिनके राष्ट्रीय अध्यक्ष हैं, उनका पूर्वांचल के इलाके में काफी गरीब पैठ है। तो ऐसे में इस बात की कम ही संभावना है कि नीतीश कुमार की पार्टी वहां कुछ अच्छा परफॉर्मेंस कर पाए, क्योंकि वहां पहले ही पूर्वांचल के इलाकों में वहां अपना पार्टी का दबदबा रहा है। फिर भी जेडीयू अब जो है कमर कस चुकी है वहां चुनाव में उतरने के लिए। लेकिन इस बीच चिराग पासवान ने एक बड़ा तंज किया और यह कहा कि जो बिहार में तीसरे नंबर की पार्टी हो चुकी है, दो हज़ार के बीस के विधानसभा चुनाव में साफ हो गया है कि नीतीश कुमार की लोकप्रियता लगातार घट रही है। अलग अलग मसलों को लेकर वो घिरे हुए हैं, खुद अपने आंख दिखाने के लिए वो दिल्ली जाते हैं और बिहार में स्वास्थ्य व्यवस्था इस कदर लचर है कि यहां पर जो लोग यहां के अस्पताल में आंख इलाज करवाते हैं वो हमेशा हमेशा के लिए अंधे हो जाते हैं। शराबबंदी से लोगों की जान जा रही है और वो चले हैं उत्तर प्रदेश में चुनाव लड़ने, वहां उनका जमानत जो है वो जब्त हो जाएगा। तो अब देखने वाली बात होगी कि जेडीयू कितने प्रत्याशियों पर वाकई में कंफर्म आज कर देती है मीटिंग के बाद कि वो कितने प्रत्याशियों को चुनाव में उतारने जा रही है और फिर उनका क्या परफॉर्मेंस रहता है, ये देखने वाली बात होगी। उत्तर प्रदेश में BJP ने मौका नहीं दिया, इसका साफ साफ असर, असर अब बिहार की सियासत पर दिख रहा है। जिस तरीके से BJP और जेडीयू के बीच में ठन गई है तो ऐसा लग रहा है कि गठबंधन पर भी असर पड़ेगा। दूसरी तरफ आरजेडी भी चुटकी लेने का मौका नहीं छोड़ रही है और कहीं ना कहीं इस ये जो चिंगारी है इसमें आग लगाने की कोशिश आरजेडी करेगी और बाकायदा ऑफर भी दिया जा चुका है। तो आने, आने वाले वक्त में बिहार की सियासत जो है वो और दिलचस्प होने वाली है। तो आप देखते रहे Janta Junction, जैसे ही कोई और बड़ी खबर आएगी तो हम उसे आपको इत्तला करेंगे। बहुत बहुत धन्यवाद।